कि यह गाईज वेलकॉम टू अनौधर वीडियो एंड आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाला हैं सैमसंग गलैक्सी की टुशन को लाएं तो उसके बारे में आप लोग को जानना चाहिए अगर आप लोग उस फोन को फोन को लेना चाहिए तो इसके बारे में इस वीडियो में हम लोग बताएंगे इस वीडियो को सुरू से अन तक देखते रहेगा तो सबसे पहले बात करते हैं उस फोन के बारे में तो देखते हैं उसके लुक के बारे में तो आप लोग देख सकते हैं इसका लुक देखने में बहुत ही जवरजास्त लग रहा है साथ ही स जिसके help से हम अपने हात में mobile को इजली तरीके से पकड़ सकते हैं करते हैं Noir के बारे में तो मेली इसके आते हैं । क्लर पारे में बात, जो की mobile को बहुत अठ्रयक्ट्रेटिव बना देता है क्योंकि 20% जो यहां पे जो colors हैं वो हमें three colors में मिल रहे हैं वन है black, second metallic blue and third violet color यह सब color है जो कि देखने में बहुत ही ज़्यादा unique और standard लगते हैं तो इसके बाद बात करते हैं इसके weight के बारे में ठीक है color तो मिल गया अच्छा हम लोग चाहते हैं कि हमें light मूबाइल मिले जितना ही हलका हो तो इसका weight है हर मूबाइल की तरह 197 gram है जो कि बहुत ही कम है एंड इसके बात करते हैं इसके प्रोसेसर के बारे में क्योंकि हम लोग आज के डेली लाइफ में ज्यादा तर गेम्स खेल रहे हैं सब्सक्राइब चाहिए और कोई पी वर्क करने के लिए तो यहां पी जो प्रोसेसर है हम लोग को मिल रहा है यहां पे two-repe楽器 प्रोसेसर मिल रहा है और यहां पे जो स्पीड हो वह वह 1.8 हर्ट मिल रहा है और यह सब फिचर्ट हों गए एंड इसके बात करते हैं इसके जो लेसन जो है वो हमें 720 इंटू 1560 मिलता है और बात करते हैं इसके डिस्प्लेय टाइप के यानि कि इसका जो दिस्प्लेय हो वह किस टाइप का हुआ तो हमें यहां पर अब बात करते हैं इसके डिस्प्लेय के बारे में तो सबसे पहले बात करते हैं यहां पर हम लोगों को ट्रीपल कामरा प्रवाइड करा जा रहा है यहां जो है मैं में यहां जो है मैं का मिल रहा है जो कि 30 मेगा पिक्षल होगा जो जousंट कैमरा एब भाहत है ने ज्यादा उनिक हो गया है और बात करते हैं डिकन और या फॉक्षण इसमें पर्वाइड करा और Lawrence Chief कर रहे हैं तो तो इसमें फंक्शन प्रवाइड कराएगा है जैसे आटो फोकस जिस लाइक की जैसे हम लोग बलर करते हैं बैक्राउंड उसके लिए जूमिंग के लिए भी हम लोग को आप्शन मिल जा रहा है साथ ही साथ एक LED प्लैस मिल रहा है जो कि नाइट में हम लोगों को हिल्प इसके बात करते हैं कि इसके वीडियो रिकॉर्डिंग अगर हम लोग वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहे हैं तो कीस तरह का हम लोग को क्वालिटी मिलेगा तो यहां पर हम लोग वीडियो रिकॉर्डिंग के करते समय हम लोग को फूल एचडी क्वालिटी मिलेगा एड बात बर्ट हम लोगों क्या हो भंड लोग मौस्ट अब क्या कर रहे हैं फोटो जीच रहे हैं ऑट उनको स्टोर करने के लिए कुश्ट चीच चाहिए तो अब हम लोग आते हैं मेमोरी पे तो बात करते मेमोरी के बारे में तो यहां पर हम लोग को मिलता है रायम जो कि 3GB है 3GB सही है लेकिन 4GB रहता तो और भी अच्छा होता यहां पर 3GB मिल रहा है और यहां पर ROM जिसे हम लोग internal memory कहते हैं वो मिल रहे 32GB लेकिन जब वो लोग अपने apps operating system इस्टॉल कर देंगे उसके बाद हम लोग को स्रिफ 21GB मिलेगा यानि कि यहां पर internal storage जो है हम लोगों के लिए 21GB है साथ ही साथ अगर हम लोगों को जरूरत करें उसार memory बढ़ाना पड़े तो हम लोग 512GB तक external कोई भी memory card input कर सकते हैं बात करते हैं इसके network connectivity के बारे में तो यहां पर हम लोगों को dual SIM मिलने वाला है और यह हमेशा की तरह यह 4G ही होने वाला है अब इसके बात करते हैं connectivity system के बारे में यानि को mobile को कैसे connect करेंगे तो यहां पर हम लोगों को USB जो मिल रहा है वो हम लोगो USB type C मिल रहा है साथी साथ audio jack है वो 3.5 mm का मिल रहा है अब हम लोगो Wi-Fi Bluetooth भी प्रवाइड कराए जा रहा है इस mobile में यह सब तो हो गया है बट अब बात करते हैं इसके operating system के बारे में तो यहां पी जो operating system है हम लोगों को मिल रहा है Android और इसमें बहुत सारे sensor भी प्रवाइड कराए गया है जैसे में हैं कि accelerometer, fingerprint sensor, light sensor proximity sensor face recognition यह सब sensor बहुत ही जड़े अच्छे है में इसमें दो sensor कि फिंगर प्रिंट sensor जिससे हम लोग और लोग कर सकते हैं मुबाइल साथ ही साथ face recognition जिससे हम लोग मुबाइल को और लोग कर सकते हैं तो यहां पर यह दो sensor बहुत ही useful sensor है और बात करते हैं इसके battery life के बारे में तो यहां पर जो है कि हम लोग 5,000 mAh का battery life मिल रहा है साथ ही साथ 15W का fast charging मिल रहा है यानि कि हमें जल्द से जल्द यह मुबाइल भी चार्ज हो जागा इस रेंज में यह सही है अभी प्राइस में आपको पता चलेगा तो चलिया प्राइस के बारे में बात कर लेते हैं तो मेलनी आप लोग को बताएगे है कि यह दो जून को लॉंच होने वाला है तो इसका जो प्राइस है एप्रोक्स 10,000 के आसपास आना चाहिए इंडिया मे इंडिया में 10,000 के आसपास यह लॉंच हो जाएगा और साथी साथ यह जो सैमसंट गलाक्सी एम 11 है इसके साथ एक और मोबाइल लॉंच हो रहा है सैमसंट गलाक्सी एम 01 एंड उसके बाद इसके सारे फिचर्स तो खतम हो गए बट आप देखिए यह यह मोबाइल लेना च इसके साथ कंपेर किया है हम लोगों इन्हें अदर मोबाइल को तो वह सारे वीडियो भी हमारे चैनल पर चेक कर लिजेगा तो फ्रेंड्स लाइक शेयर कमेंट एंड थैंक्स पर वाचिंग